Hello friends, तो आज हम लोग बात करने वाले हैं worst generation के बारे में। क्यों बोलते हैं इन्हें worst generation, तो आइए video शुरू करते हैं। अगर आप लोगों को ये जानना है कि इन्हें worst generation क्यों बोलते हैं, तो सबसे पहले आप लोगों को ये समझना पड़ेगा कि इन्हें सुपरनोवास क्यों बोला जाता है। और अगर आपको सुपरनोवा समझना है तो हम लोगों को चलना पड़ेगा एकदम शुरुआत में, जब पायरेट एरा शुरू होता है, जब सब लोग one piece की तलाश में निकल जाते हैं, तो धीरे-धीरे ये लोग पहुंचते हैं ग्रैंड लाइन की तरफ, जहां पे इनको एंट्री मारनी होती है। अब ग्रैंड लाइन में जाने के होते हैं सात रास्ते, और ये जो ग्यारह सुपरनोवाज हैं, अभी ये नॉर्मल व्यक्ति हैं, अभी मैं बोल रहा हूं ग्यारह सुपरनोवाज, लेकिन ये नॉर्मल लोग हैं, अभी इनको टैग नहीं मिला है सुपरनोवाज का। अब इन्होंने इन सात रास्तों में से एक रास्ता चुना और ये लोग पहुंच गए ग्रैंड लाइन में, जहां पे इनको टैग मिल गया इलेवन सुपरनोवास का। अब ये टैग मिला कैसे, इन्होंने अपनी जर्नी में ऐसा अब तक क्या किया था? दोस्तों, बहुत लोग आए थे one piece की तलाश में, कईयों ने हिम्मत करी कि चलो ग्रैंड लाइन में एंट्री मारते हैं, कुछ लोग बह गए, कुछ लोग मर गए, कुछ लोगों ने देखा कि ग्रैंड लाइन बहुत खतरनाक है तो वो वापस लौट गए। लेकिन इन ग्यारह लोगों ने हिम्मत करी, अच्छे से जो है एकदम एडवेंचर किया और पहुंच गए ग्रैंड लाइन में, जहां पे इनको टैग दे दिया गया इलेवन सुपरनोवास का। ये ग्यारह सुपरनोवास हर दिशाओं से आए हैं, कोई साउथ ब्लू से, कोई ईस्ट ब्लू से, कोई नॉर्थ ब्लू से, कोई वेस्ट ब्लू से और कोई स्काई आइलैंड से आया है। इसके बाद इन सुपरनोवास में एक बड़ी ही यूनिक चीज है कि इन सब की बाउंटी हंड्रेड मिलियन से ऊपर है। अब ये लोग ग्रैंड लाइन में आ गए, अब इनका सफर शुरू होता है worst generation बनने का। तो अगर आपको worst generation समझना है तो आपको एक कैरेक्टर या बोल लो किसी भी कैप्टन, ये नौ कैप्टन थे, इनमें से एक की जर्नी देखनी पड़ेगी साबोडी तक की। हम लोग शुरू करते हैं लूफी से। लूफी ने जब ग्रैंड लाइन के बाद अपना एडवेंचर शुरू किया तो सबसे पहले लूफी ने पीटा था क्रोकोडाइल को, जो कि एक सिचिबुकाई है। यहां पे गवर्नमेंट ने कहा भाई ये क्या हो गया हम लोग के साथ, हमारा सिचिबुकाई पीट दिया, अब आगे चलो। फिर ये लोग पहुंच गए वाटर सेवन में और उसके बाद पहुंचे एनियस लॉबी में, जहां पे इन्होंने सीपी नाइन को पीटा, गवर्नमेंट का फ्लैग भी जला दिया, जिसके बाद तो हाहाकार मच गया था वर्ल्ड गवर्नमेंट में कि इस बंदे ने ये क्या कर दिया। अभी भी लूफी के कदम रुके नहीं थे, लूफी अब और आगे बढ़ता है तो गिको मोरिया को पीटता है, जो कि दूसरा सिचिबुकाई था। अब ये लोग पहुंच गए साबोडी में, जहां पे इन्होंने सेलेस्टियल ड्रैगन को पीट दिया। अभी भी इनके काम रुके नहीं है। किजारू से हारने के बाद ये बंदा पहुंच गया इंपेल डाउन में, जहां पे मैगलन को पीटा। मैगलन को पीटने के बाद ये बंदा पहुंच गया मरीन फोर्ड में, जहां पे इनने सबको पीटा।
तो worst generation का टैग इन्हें इसलिए मिला क्योंकि ये गवर्नमेंट को हमेशा टारगेट करते हैं। इनका कोई भी काम हो, अगर उसमें वर्ल्ड गवर्नमेंट ना आए तो बेकार है। अब आप लोग ले लो कैप्टन किड का। कैप्टन किड ने जब अपना एडवेंचर शुरू किया तो ये आम लोगों को मारता हुआ आ रहा है। इसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि ये कौन सा पायरेट है या फिर ये आम लोग हैं, गिड़गिड़ा रहे हैं कि नहीं मुझे छोड़ दो, मुझे, ये हर किसी को मार देता है। अब भाई ऐसा काम करोगे तो गवर्नमेंट तो आपको टारगेट करेगी। इसके बाद आप लोग ले लो कपॉन गैंग बैजी। बैजी जब अपने शुरुआत करता है अपने एडवेंचर की तो ये एक नामी पायरेट को निपटा देता है। इस चक्कर में इनका टैग मिल गया worst generation का। worst generation में से निकल के एक और धुरंधर सामने आता है जिसका नाम है ब्लैक बियर्ड। इसने तो बड़ा मतलब गवर्नमेंट की धज्जियाँ बहुत अलग तरीके से उड़ाई। सबसे पहले ये बना सिची बुकाई, उसके बाद पहुँच गया इंपेल डाउन में, जहाँ पे इसने सबकी धज्जियाँ उड़ा दी। इंपेल डाउन के लेवल सिक्स के सारे कैदियों को आजाद कर दिया। इसके बाद पहुँच गया मरीन फोर्ड में, जहाँ पे इसने मरीन्स की फिर दोबारा धज्जियाँ उड़ाई। तो इन चारों की स्टोरी में आप लोगों ने एक बात नोटिस करी कि इन्होंने गवर्नमेंट को टारगेट किया है। हमेशा गवर्नमेंट के लिए दिक्कतें इन्होंने खड़ी करी, इसलिए पूरी worst generation को एक टैग दे दिया गया कि ये है worst generation. इसके बाद गवर्नमेंट worst generation से इसलिए भी घबराती है क्योंकि ये लोग नई जनरेशन को इंस्पायर करते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हो कि लूफी ने बार्थोलोमियो को इंस्पायर किया था पायरेट बनने के लिए। इसके बाद मॉर्गन ने दोस्तों बोला था कि worst generation में से एक बंदा बनेगा पायरेट किंग। worst generation को प्रॉब्लम चाइल्ड के नाम से भी जाना जाता है। अब हम लोग बात कर लेते हैं worst generation की पावर की। तो worst generation में एक बंदे को छोड़ के बाकी सबने डेविल फ्रूट खाया हुआ है। worst generation में जोरो को छोड़ के बाकी सबने डेविल फ्रूट खाया है। अब हम लोग बात कर लेते हैं इनकी पावर्स की। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं जोरो से, क्योंकि जोरो ने डेविल फ्रूट नहीं खाया तो उसी को पहले निपटा देते हैं, बाकी फिर सबकी बात करते हैं। जोरो ने डेविल फ्रूट नहीं खाया फिर भी उसने बेमिसाल पावर दिखाई है। जोरो कितना घातक है ये हम सब जानते हैं, और जोरो की करंट बाउंटी है 320 मिलियन बेरी, जो कि बहुत बड़ी बाउंटी है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं किलर की। किलर ने शुरुआत में डेविल फ्रूट नहीं खाया था, लेकिन जब वो वानो पहुँचा तो उसको वहाँ पे स्माइली नाम का फ्रूट खिला दिया गया। और किलर की बाउंटी है इस टाइम 200 मिलियन बेरी, जो कि अच्छी खासी बाउंटी है किलर के नाम पे। इसके बाद बात कर लेते हैं मॉन्क की, मैड मॉन्क, जिसका नाम है उरोग। उरोग का फ्रूट बड़ा ही घातक है, लेकिन उसके फ्रूट का नाम अभी रिवील नहीं हुआ है। उरोग का फ्रूट कुछ इस तरीके से हल्की तरीके, जब वो अपने फ्रूट का यूज करता है तो उसकी बॉडी एकदम फूल जाती है। वैसे तो खैर नॉर्मल भी वो फूला हुआ है, लेकिन उसकी बॉडी जब फ्रूट का यूज करती है तो उसकी बॉडी और फूल जाती है और वो काफी ताकतवर भी है। उरोग की करंट बाउंटी है 108 मिलियन बेरी, जो कि तगड़ी बाउंटी है। इसके बाद बात कर लेते हैं हम लोग स्क्रैचमैन आपो की।
आपो के फ्रूट का नाम अभी रिवील नहीं हुआ है। अगर हम लोग बात कर लें उसके फ्रूट की पावर की, तो उसका फ्रूट जो है म्यूजिक पे बेस्ड है। वो अपने बॉडी से इंस्ट्रूमेंट बजाता भी है, जैसे वो अपने दांत में देखा है तो पियानो बजाता है अपने दांतों से, और अपने हाथ से वो बांसुरी भी बजाता है। आपो की करंट बाउंटी है 350 बेरी, जो कि बहुत बड़ी बाउंटी है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं ज्वेलरी बोने की, जिसके फ्रूट का नाम है होने होने नोमी, जो कि बड़ा ही शानदार फ्रूट है। उसके फ्रूट की पावर यह है कि वो किसी भी एज में आ सकती है, जैसे वो टीनेजर में आ सकती है, अडल्ट बन सकती है और वो ओल्ड भी बन सकती है। यही काम वो अपने ओपोनेंट के साथ भी कर सकती है। बोने की करंट बाउंटी है 140 मिलियन बेरी, जो कि अच्छी बाउंटी है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कपॉन गैंग बैजी की, जिसके फ्रूट का नाम है शीरो शीरो नोमी, जो कि बड़ा ही कमाल का फ्रूट है। जब बैजी अपने फ्रूट का यूज करता है तो उसकी बॉडी एकदम काम करती है बैटल मशीन की तरह, टैंक की तरह काम करती है, और बैजी उस टैंक के अंदर होता है। बैजी और उसके पूरे क्रू मेंबर्स छोटे-छोटे से हो जाते हैं और बैजी का फ्रूट बड़ा ही अच्छा खासा डिफेंस देता है। बैजी की करंट बाउंटी है 300 मिलियन बेरी, जो कि अच्छी बाउंटी है। अब हम लोग बात कर लेते हैं एक्स ड्रैग की, जिसके फ्रूट का नाम है रियो रियो नोमी, जो कि एक एंशियंट जोन टाइप है और उसकी जोन फॉर्म है एलोसोरस, जो एक कमाल का डिफेंस देता है एक्स ड्रैग को। एक्स ड्रैग की करंट बाउंटी है 222 मिलियन बेरी, जो कि अच्छी बाउंटी है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं बाजिल हॉकिंस की, जिसके फ्रूट का नाम है वारा वारा नोमी, जो कि बड़ा ही शानदार फ्रूट है, क्योंकि एक तरह से मान लो उसका फ्रूट उसे बहुत सारी जिंदगी देता है। वो दोस्तों क्या करता है, वो किसी की लाइफ भी अपने आप से कनेक्ट कर सकता है। ऐसे समझो जब भी कभी कोई जानलेवा अटैक बाजिल हॉकिन को पड़ता है तो या तो उसका कोई सबॉर्डिनेट मरता है या फिर उसका कोई क्रू का मेंबर मरता है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं हॉकिंस की बाउंटी की। तो हॉकिंस की करंट बाउंटी है 320 मिलियन बेरी, जो कि कमाल की बाउंटी है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं लॉ की। लॉ के फ्रूट का नाम है ओपे ओपे नोमी, जो कि एक बड़ा ही शानदार फ्रूट है और वो कितने अच्छे अटैक, अटैक भी कर लेता है, जैसे शैम्बल्स, जिसमें वो किसी को भी ट्रांसपोर्ट कर सकता है, किसी की बॉडी पार्ट से खेल सकता है, किसी का भी दिल बाहर निकाल सकता है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं लॉ की बाउंटी की। तो लॉ की करंट बाउंटी है 500 मिलियन बेरी, जो कि कमाल की बाउंटी है। अब हम लोग बात कर लेते हैं किड की। किड का फ्रूट के नाम अभी रिवील नहीं हुआ है। किड का फ्रूट एकदम मैग्नेट जैसा है, जो अपनी तरफ कुछ भी खींच लेता है लोहे का। इसके बाद उसी लोहे का वो अपना हाथ भी बना लेता है और किड काफी पावरफुल भी है। किड की करंट बाउंटी है 470 मिलियन बेरी, जो कि अच्छी बाउंटी है। अब हम लोग बात कर लेते हैं मंकी डी लूफी की। लूफी के फ्रूट का नाम है गोमू गोमू नोमी, जो कि एक पैरामीशिया टाइप है और अच्छा फ्रूट है, लेकिन उस पर उसे काफी मेहनत करनी पड़ी। लूफी की करंट बाउंटी है 1.5 बिलियन बेरी, जो कि बहुत बड़ी बाउंटी है। एंड में हम लोग बात कर लेते हैं ब्लैक बियर्ड की, जिसके पास दो फ्रूट हैं, यामी यामी नोमी और गुरा गुरा नोमी, जो कि एक कमाल का डिफेंस है और एक कमाल का ऑफेंस भी है।
ब्लैक बियर्ड की करंट बाउंटी है two billion two forty seven million six lakh की बाउंटी है ब्लैक बियर्ड की, जो कि बहुत बड़ी बाउंटी है। तो दोस्तों यही थी worst generation और सुपरनोवास के बारे में पूरी कंप्लीट video. दोस्तों मिलता हूं नेक्स्ट video में, जब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, कोरोना से सावधान, गुड बाय।